नमस्कार दोस्तों, तो गाइस वो रिजल्ट जो कल संडे को आने वाले थे उसकी बजाय कंपनी ने कहा था कि भाई देखिए कंटिन्यूएशन करके 16 अक्टूबर को नंबर्स आएंगे, और नंबर्स भी कब आए, जब बाजार बंद हो चुका है दोस्तों। तो देखते हैं क्या रिजल्ट अच्छे हैं या ख़राब हैं, और क्या वाकई में जो एनपीए है जिसका सभी को डर है वो इस पर बहुत ज़्यादा ड्रास्टिकली बढ़े हैं, और इसका असर ये होगा कि कल स्टॉक में एक भयंकर गिरावट होगी। तो सीधा लेके चलता हूँ रिजल्ट की तरफ। आप देखें, सबसे पहली चीज़ नंबर्स लैक में है दोस्तों, और मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि जो इतने लंबे लंबे नंबर्स आपको दिख रहे हैं इसे करोड़ में क्यों नहीं दिया गया। I really don't understand, ठीक है। सो प्लीज़ थोड़ा बियर कीजिएगा, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होगा, बट मैं कोशिश करूँगा कि ईजी से ईजी चीज़ मैं आपको समझा सकूँ। देखिए सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे भाई इंटरेस्ट अर्न्ड, कितना टोटल इंटरेस्ट इन्होंने कमाया है, और ये जो इंटरेस्ट है दोस्तों ये लैक्स में तो दो हमें इधर रखना पड़ेगा, तो 67,698.39 करोड़। एक क्वार्टर पहले ये कितनी थी दोस्तों, 48,586 करोड़, और एक साल पहले दोस्तों 38,586 करोड़ रुपीस। अब बात कर लेते हैं किस चीज़ की कि ये स्टैंड अलोन नंबर्स हैं, याद रखिएगा। अब ये जो पूरी कमाई हुई है इस पे देखें आप, जो इंटरेस्ट इन्होंने अर्न किया इंटरेस्ट डिस्काउंट एडवांसेस बिल में, वो किससे आया है, तो देखिए वो आया है कितना, 54,294 करोड़, ठीक है, 0.50। इस इनकम Investment जो इन्होंने Investment की थी उससे इनकम कितनी आई है, तो यहाँ आप पाएंगे 11,639.51 करोड़, और एक क्वार्टर पहले कितनी थी, 8,911.24 करोड़। बात कर लेते हैं इंटरेस्ट उन्होंने कितना कमाया है, जो आरबीआई को पैसा ये दे रखे हैं, तो यहाँ पे 412 करोड़ आया है, जो पिछले क्वार्टर में 791.85 था। पिछले क्वार्टर में काफ़ी अच्छे नंबर दोस्तों, एक साल पहले आप देखेंगे तो ये 160 करोड़ थे। बात करते हैं अदर इनकम की, तो इस बार भी दोस्तों अदर इनकम ना 10,707 करोड़ में आई है, जो एक क्वार्टर पहले 9,229.86 करोड़ थी, ठीक है। और जब आप इन सबको जोड़ लेते हैं तो टोटल इनकम जो कंपनी निकाली है दोस्तों वो है 78,406 करोड़ टोटल इनकम जो आई है, जो एक क्वार्टर पहले 57,816 करोड़ थी और एक साल पहले दोस्तों four thousand six hundred eight, uh, forty six thousand one hundred eighty one crore थी। अब ये ईयर ऑन ईयर देखते हैं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर। देखिए मुझे बैंक पर्सनली देखना क्वार्टर ऑन क्वार्टर ज़्यादा पसंद है बैंक दोस्तों, ठीक है, क्योंकि बैंक ऐसा रिजल्ट है जो सीजनल नहीं होता, इसीलिए बैंक के नंबर्स मुझे क्वार्टर ऑन क्वार्टर ज़्यादा पसंद है। अब बात करते हैं खर्चे किस प्रकार के रहे हैं, ठीक है। आप देखें, देखिए एक चीज़ समझिए, इस बार के जो नंबर्स निकल गए हैं ना उसमें जो है वो मेन चीज़ जो है, क्योंकि तमाम चीज़ें ऑलरेडी प्राइस इन हो चुकी हैं, मेन जो डर चाहे एनालिस्ट को कह लें चाहे तमाम लोग कह लें, उनका यही था एनपीए कितना बढ़ेगा। एनपीए बढ़ने का डर था कि जो एचडीएफसी लिमिटेड है उसने जो चीज़ें कही थी उसके मर्जर के बाद, क्योंकि ये जो रिजल्ट आए हैं ये मर्ज के बाद आपको दिख रहे हैं, तो ई जो आप कह सकते हैं जो एनपीए है वो बढ़ेंगे, साफ साफ दिख रहा है। देखिए अब, अब इंटरेस्ट एक्सपेंड देखेंगे तो ऑपरेटिंग एक्सपेंड में इंटरेस्ट एक्सपेंडेड देखेंगे तो 40,313 करोड़ आया है, जो एक क्वार्टर पहले 24,987 करोड़ था, एक साल पहले दोस्तों 17,565 करोड़ था। एम्प्लॉय कॉस्ट देखेंगे तो भाई इस बार 5,170 करोड़ है, ठीक है, जो एक क्वार्टर पहले 4,782 करोड़ थी और एक साल पहले ना दोस्तों ये आप देखिए यहाँ पे 3,523 करोड़ थी। यानी देखिए एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस में एक बढ़ोतरी साफ साफ देखने को मिल रही है। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस भाई साहब इस बार जो है ना 10,229 करोड़ आया है, जो एक क्वार्टर पहले कितना था 9,274 करोड़ था, एक साल पहले ये मात्र 7,700 करोड़ थी। अब आप देख सकते हैं टोटल एक्सपेंडिचर जिसमें प्रोविजन और कंटिजेंसीज हटा दी गई हैं, तो यहाँ पे कितना आया है 55,712 करोड़। एक क्वार्टर पहले ये three thousand nine thirty nine thousand forty four crore थी और एक साल पहले दोस्तों 28,789 करोड़ थी, ठीक है। अब देखिए ये तो चीज़ें होंगी तमाम चीज़ों के ऊपर, ठीक है। आप देखें तो यहाँ पर जब आप देखते हैं ना कि net profit for the period कितना निकल के आया है, ठीक है, net profit for the period आया है, आप देखें 15,976 करोड़। एक क्वार्टर पहले ये 11,951 करोड़ थी, एक साल पहले 10,605 करोड़ रुपीस थी, ठीक है। और आप देखें यहाँ पे तो ये जो नंबर्स हैं ये मैं ख़राब तो बिल्कुल भी नहीं कहूँगा, ठीक है। और जब स्टॉक ऑलरेडी ज़्यादा इतना ज़्यादा पिट चुका है दोस्तों, तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ से, मुझे ये लगता है कोई बहुत डाउन साइड हो, इसका मंजर नहीं है, ठीक है। हाँ, एनपीए देखना पड़ेगा, एनपीए का जो डर है वो सच साबित हुआ है, कैसा हुआ है। आप देखें एनालिटिकल रेशियोज में अगर आप देखेंगे डिस्क्लोजर में, तो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो 18.93 से जंप होकर के 19.5% ज़्यादा हो गई है, ग्रेट। ईपीएस, डाइल्यूटेड ईपीएस 21.28 से घटी है दोस्तों, ठीक है, और ये ईयर ऑन ईयर थी। और ये इसका जिक्र ऑलरेडी बहुत पहले किया जा चुका है कि भाई साहब इस बार जो ईपीएस आएगी ना वो घटी हुई आएगी, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे एनपीएस देखेंगे तो ग्रॉस एनपीए अगर आप देखें 1.3 एग्जैक्टली, मुझे याद है 1.3% के आसपास बात कही जा रही थी, एग्जैक्टली उतना ही एनपीए आया है जो 1.17 से बढ़कर के आया है। बात करें नेट एनपीए की तो ये भी दशमलव तीन शून्य से बढ़कर पॉइंट थ्री फाइव आया है, ठीक है। लेकिन आपको मैं बता दूं ये जो है ना 1.34 ये ऑलरेडी कहा जा चुका है और एचडीएफसी बैंक में ऑलरेडी रिफ्लेक्ट हो चुका है। हाँ, अगर सडन मूव कुछ आता है, अगर कोई सडन मूव आता है और एक बड़ा झटका लगता है, मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत ज़्यादा यहाँ से गिरावट होगी। तमाम जैसा सोचा गया था रिजल्ट वैसे ही आए हैं, एनपीए जो घटेगा कहा गया था उसी तरह घटे हुए आए हैं, ठीक है। अब चलते हैं नीचे और थोड़ा देखते हैं कि ये सेगमेंट वाइज रेवेन्यू कैसा रहा है इसका, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आप पाएंगे क्या, देखिए सबसे पहले ट्रेजरी तो देख ही लीजिए, ट्रेजरी में आपको जंप भी देखने को मिलेगा इनके सेगमेंट रिजल्ट में 1354 करोड़ से जंप होके 1823 करोड़ है, ठीक है। रिटेल बैंकिंग देखिए, ठीक है, जो रिटेल बैंकिंग है उसमें बड़ा जंप आया है, 3569 करोड़ है, जो इस बार जंप होकर के 5938 करोड़ है, ठीक है। अब भाई देखिए ये तो दोनों रिजल्ट मिला क्या है, शायद ये हो सकता है उसी कारण हो। होलसेल बैंकिंग देखेंगे तो इसमें आपको गिरावट देखने को मिल रही है, ठीक है, साफ साफ, ठीक है। तो देखिए इसमें जब मैं कंप्लीट एनालिसिस का वीडियो लाऊंगा या इसके ऊपर चर्चा करूंगा ना सीरियस इन्वेस्टर ग्रुप में, वहाँ पे चर्चा ये करेंगे कि ये जो नंबर्स निकल के आए हैं ये किस प्रकार से हैं, इसकी पूरी जांच उसी समय करेंगे दोस्तों। अभी क्या है, एक छोटा सा क्विक रिव्यू देना था इसीलिए आपके सामने आया हूँ। HDFC bank का कंप्लीट एनालिसिस का वीडियो मैं लेकर के आऊँगा दोस्तों, और इस बार लाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि भाई साहब दोनों का मिला के नंबर्स आए हैं, बहुत सारी इतना बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हिडन हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, नंबर्स हैं जिस पर चर्चा करनी पड़ेगी। और गाइस जो मुझे ऐसा लगता है जो तमाम इश्यूज़ हैं, क्योंकि आज भी स्टॉक प्राइस आप देखेंगे तो दबाव में है। 1530 को ना स्टॉक बहुत मेहनत से इसके आसपास को बचाने की कोशिश कर रहा है। कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है कि स्टॉक किस ओर जाएगा, बट मेरा, मुझे ऐसा लगता है कि अगर कल कोई बहुत बड़ी गिरावट होती भी है ना सडनली, वहाँ से ना HDFC bank recover ज़रूर कर जाएगा, ठीक है। क्योंकि देखिए सिर्फ रिजल्ट कारण नहीं और भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो मैं हमेशा कहता हूँ गिरावट में, लेकिन हाँ गिरावट के बाद मुझे ऐसा लगता है अगर बहुत सडन गिरावट होती भी है शुरू में अपने बाजार खुलने के, तो वहाँ से शायद रिकवर करता हुआ दिखाई दे, लेकिन अगर नहीं भी करेगा तो यहाँ से तमाम जो निगेटिविटी, क्योंकि जो नंबर्स आए हैं वो बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग नहीं है, खास करके जो एनपीए का आंकड़ा है इसको ऑलरेडी प्रिडिक्ट किया जा चुका है दोस्तों तमाम एनालिस्टों के द्वारा, ठीक है। तो मुझे ये लगता है कि अगर यहाँ से भी कोई भयंकर गिरावट होती है जिसके चांसेस थोड़े कम है, पचास सौ रुपये शायद गिर जाए एक बार में, लेकिन वहाँ ज़्यादा हो इसके चांसेस मुझे थोड़े कम नज़र आते हैं। लेकिन इसके ऊपर कंप्लीट एनालिसिस का वीडियो मैं सीरियस इन्वेस्टर ग्रुप में लेकर के आऊँगा दोस्तों। यहाँ तक जुड़े रहे इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये सूर्यकांत है, जय हिंद।